मैं इस वक्त मौजूद हूँ राष्ट्रीय लोक समता पार्टी के प्रमुख Upendra Kushwaha के आवास के सामने। आज सुबह से ही वो भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Amit Shah से समय मांग रहे हैं मीटिंग करने के लिए, लेकिन अभी तक Amit Shah की तरफ से कोई भी Time नहीं दिया गया है Upendra Kushwaha को मिलने के लिए, जिसके बाद से राजनीतिक गलियारों में सुगबुगाहट तेज हो गई है। Upendra Kushwaha बता दें कि पिछले कुछ दिनों से काफ़ी चर्चा में Bihar एनडीए में सीट बंटवारों को लेकर जो सरगर्मी चल रही है वो अभी तक ठंडी नहीं हुई है, इसलिए Upendra Kushwaha भी ज़्यादा चर्चा में है। और बताया जा रहा है कि आज भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Amit Shah से उन, उनका औपचारिक मुलाकात होने जा रही है, जिसके बाद सीट बंटवारे को लेकर एनडीए में RLSP की क्या भूमिका रहेगी ये साफ हो जाएगी।
Delhi से हमारे सहयोगी केशव झा की ये खबर आ रही है कि Amit Shah Upendra Kushwaha को मिलने का वक्त नहीं दे रहे हैं। हम और आप जानते हैं कि Amit Shah से मिलने के लिए Upendra Kushwaha पिछले कुछ समय से प्रयास कर रहे हैं। जिस तरीके से Bihar में तेजी से घटनाक्रम बदला है और नीतीश कुमार के एक बयान के बाद से Upendra Kushwaha नीतीश कुमार से अच्छे खासे नाराज दिख रहे हैं और इस बाबत जो है कई बार जो है Upendra Kushwaha की तरफ से हमारे जो सहयोगी केशव झा हैं वो बता रहे हैं Delhi से कि मिलने की कोशिश की गई है, मगर अभी की बड़ी खबर ये है कि Amit Shah की तरफ से Upendra Kushwaha को मिलने का कोई भी वक्त नहीं दिया जा रहा है। पिछले एक डेढ़ हफ्ते में Upendra Kushwaha कई बार Patna से Delhi का रुख कर चुके हैं और अभी जिस वक्त मैं आपसे ये बात कर रहा हूं उस वक्त भी Upendra Kushwaha Delhi में ही मौजूद हैं और वो इंतजार कर रहे हैं भाजपा के चीफ Amit Shah से मिलने का, मगर Amit Shah से मिलने का कोई भी वक्त Upendra Kushwaha को नहीं मिल रहा है। हम बताते चलें कि इसके पीछे एक कारण ये भी है कि जब पिछली बार Amit Shah ने Upendra Kushwaha को सीट शेयरिंग पर बात करने के लिए Delhi बुलाया था, तब उस वक्त Upendra Kushwaha ने Bihar में अपने कार्यक्रम का हवाला देते हुए कहीं ना कहीं Amit Shah से अपनी मुलाकात को आगे टाल दिया था। अंदर खाने की जो बात है, कहीं ना कहीं हमें जो पता चल रही है वो ये कि Amit Shah इस मामले में भी Upendra Kushwaha से नाराज चल रहे हैं। और अब जो हालिया एक विवाद पैदा हुआ है Bihar में, जिसके तहत नीतीश कुमार के एक बयान को लेकर के Upendra Kushwaha ने बताया कि वो नीतीश से नाराज हैं और इस बाबत जो है वो Amit Shah से भी डायरेक्टली बात करेंगे और पत्र भी लिखेंगे। अब तक Upendra Kushwaha ने कोई भी पत्र Amit Shah को नहीं लिखा है। हालांकि ये जरूर है कि वो खुद Delhi जाकर के Amit Shah से मिलने का प्रयास कर रहे हैं, मगर इस वक्त जो बड़ी खबर आ रही है कि Amit Shah RLSP के चीफ को जो है समय नहीं दे रहे हैं, मिलने का वक्त नहीं दे रहे हैं, जबकि Upendra Kushwaha Delhi में ही डेरा डाले हुए हैं। इसके कई सारे अर्थ निकाले जा सकते हैं, कई सारे मायने निकाले जा सकते हैं। अभी तक Bihar में जो एनडीए का जो लोकसभा का जो चुनाव होना है उसका सीट शेयरिंग का फॉर्मूला पिछले काफी हफ्तों से इंतजार करने के बावजूद भी फाइनल नहीं हुआ है। इस मामले में नीतीश कुमार ने भी कह दिया था, Amit Shah ने भी कह दिया था कि अगले तीन दिनों के अंदर में हम सीट शेयरिंग का जो है वो उसका जो फॉर्मूला है, उसकी जो स्थिति है आगे स्पष्ट कर देंगे, मगर वो इंतजार अब तक जो है लंबा होता जा रहा है। और इस बाबत बड़ी खबर ये आ रही है कि Amit Shah जो हैं Upendra Kushwaha को कहीं ना कहीं मिलने का वक्त नहीं दे रहे हैं। तो ये इस वक्त की बड़ी खबर है। अब हमें देखना ये होगा कि जिस तरीके से Upendra Kushwaha ने कहा था कि नीतीश कुमार के नीच वाले बयान के मामले में वो जो है नीतीश कुमार की शिकायत जो है, नीतीश कुमार की बात जो है कहीं ना कहीं भाजपा के नेशनल प्रेसिडेंट Amit Shah से करेंगे, फेस टू फेस करेंगे। फेस टू फेस मिलने का वक्त तो Amit Shah फिलहाल नहीं दे रहे हैं, लेकिन क्या इस मामले में अब Upendra Kushwaha Amit Shah को पत्र लिखते हैं, ये देखना दिलचस्प होगा। Abhishek Chandra, live cities, Patna.